दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम g coil hot plate का connection करना सीखने वाले हैं। दोस्तों, वैसे तो यूट्यूब पे आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएगा जिसमें hot plate का connection बताया गया है, लेकिन उनमें से एक भी वीडियो में ये नहीं बताया गया कि किस प्रकार से जो हमारा hot plate है उसके टेम्परेचर को कंट्रोल किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम इस hot plate का connection करना सीख लेते हैं और साथ ही साथ में हम ये भी समझ लेते हैं कि जो हमारा hot plate है इसके टेम्परेचर को किस प्रकार से कंट्रोल किया जाता है। तो दोस्तों, ये जो हमारा hot plate है, इस hot plate में एक एलिमेंट लगा होता है। ये हमारा एलिमेंट है। इस एलिमेंट को जब आप देखोगे तो इसमें आपको दो कॉइल मिल जाएगा। इन दोनों कॉइल का इस्तेमाल करके हम इस एलिमेंट को तीन टेम्परेचर पे ऑपरेट करा सकते हैं। अब यहाँ पे जो हमारा टेम्परेचर होगा उसको कंट्रोल करने के लिए आपको यहाँ पे selector switch का इस्तेमाल करना पड़ता है। ये हमारा selector switch हो गया, ठीक है। इस selector switch को जब आप देखोगे तो इसमें आपको टोटल चार पोजीशन मिल जाएगा। इसमें से तीन पोजीशन टेम्परेचर के लिए और एक पोजीशन ऑफ के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा एलिमेंट है इसको पावर सप्लाई देने के लिए आपको एक केबल का भी इस्तेमाल करना पड़ता है। तो जो हमारा hot plate होता है इसमें केवल तीन कंपोनेंट लगे होते हैं, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे हम connection करना भी सीख लेते हैं। देखिए, connection करने के लिए आपको क्या करना होता है, ये जो हमारा selector switch है, selector switch में जो दो टर्मिनल है, इन दोनों टर्मिनल पे आपको इनपुट पावर सप्लाई देना पड़ता है और इन तीनों टर्मिनल से आपको आउटपुट पावर सप्लाई मिल जाता है, ठीक है। तो इनपुट पावर सप्लाई आपको इस साइड देना है, तो आपको क्या करना होगा, जो आपका केबल है, केबल में जिस वायर में आपको फेज सप्लाई मिलेगा उसको ले जाके एक टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दीजिए। उसके बाद जो दूसरा वायर है जिसमें हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई मिलेगा, उस वायर को ले जाके जो हमारा दूसरा टर्मिनल है उसके साथ कनेक्ट कर देना है। अब इसके बाद में ये जो हमारा केबल होता है, केबल में जो ग्रीन वायर होती है, ग्रीन वायर को ले जाके हमारा जो hot plate होता है उसके बॉडी के साथ कनेक्ट करना होता है। तो यहाँ पर हमने इस वायर को ले जाके जो हमारा hot plate है उसके बॉडी के साथ में कनेक्ट कर दिए, ठीक है। अब इसके बाद में जो connection किया जाएगा उसको आप ध्यान से देखिएगा, क्योंकि यदि आप यहाँ पे connection गलत कर दोगे तो उस कंडीशन में शॉर्ट सर्किट हो सकता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना होता है, ये जो ऊपर वाला टर्मिनल है, ऊपर वाला टर्मिनल का मतलब ये जो हमारा रोटरी switch है, इस switch के साइड में जो टर्मिनल होगा उस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करना है और इस वायर को ले जाके जो हमारा hot plate है उसका जो कॉमन वाला टर्मिनल होता है उसके साथ कनेक्ट कर देना होता है। कॉमन का मतलब आप एक बार समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा दो कॉइल आपस में एक जगह कनेक्ट हो गया है, इसको हम कहेंगे कॉमन टर्मिनल, ठीक है। तो हमें क्या करना है, जो हमारा रोटरी switch है इसका जो ऊपर वाला टर्मिनल है इसको ले जाके कॉमन वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देना है। उसके बाद ये जो सेंटर वाला टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करिए और इसको ले जाके सेंटर वाले कॉइल के साथ में कनेक्ट कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद जो लास्ट वाला टर्मिनल है इसको ले जाके दूसरे वाले कॉइल के साथ में कनेक्ट कर देना है। तो कुछ इस प्रकार से आपको connection करना होता है। यहाँ पे जो connection किया गया है उसको आपको सेम टू सेम करना होता है। यदि आप यहाँ पे connection गलत कर दोगे तो उस कंडीशन में आपका जो selector switch है वहाँ पे एक शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों, यहाँ पे हम ये समझ लेते हैं कि किस प्रकार से हम इस hot plate के टेम्परेचर को कंट्रोल करते हैं।
तो जो हमारा selector switch था उसका सिंबल मैंने यहाँ पे बना दिया हूँ और ये हमारा Hot Plate है, ठीक है। connection सेम किया गया है, जो हमारा Hot Plate है उसके एक एक सिरे को लाके यहाँ पे कनेक्ट किया गया है और इन दोनों कॉइल के एक सिरे को आपस में जोड़ के उस वायर को लाके यहाँ पे कनेक्ट कर दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे जो हमारा इनपुट टर्मिनल होता है उसमें केवल दो टर्मिनल होता है, लेकिन इंटरनली एक और टर्मिनल होता है। ये दोनों टर्मिनल आपस में शॉर्ट होते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे केवल फेज सप्लाई और यहाँ पे न्यूट्रल सप्लाई देना होता है। अभी के कंडीशन में जो हमारा selector switch है वो जीरो पोजीशन पे सेलेक्ट है। इस कंडीशन में आप देख सकते हो जो हमारा switch है वो ओपन कंडीशन में है, यानी कि किसी भी कॉइल में पावर सप्लाई नहीं जा रहा। इस कंडीशन में जो हमारा Hot Plate होता है वो ऑफ कंडीशन में होगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा selector switch है इसके पोजीशन को हम चेंज करते हैं। यहाँ पर हमने एक नंबर पोजीशन पे कर दिए। इस कंडीशन में आप देख सकते हो जो हमारा फेज सप्लाई वो यहाँ से जा रहा है और यहाँ से होते हुए दूसरे कॉइल में आ रहा है और यहाँ से इसको न्यूट्रल सप्लाई मिल जा रहा है। ये दोनों टर्मिनल आपस में कनेक्ट नहीं है। अभी के कंडीशन में फेज सप्लाई यहाँ से जा रहा है और न्यूट्रल सप्लाई यहाँ से जा रहा है, यानी कि दोनों कॉइल हमारे सीरीज में कनेक्ट हो गए। यदि यहाँ पे दोनों कॉइल सीरीज में कनेक्ट हो जाता है तो उस कंडीशन में रेजिस्टेंस बढ़ जाता है और यहाँ पे यदि रेजिस्टेंस बढ़ जाता है तो उस कंडीशन में जो टेम्परेचर होगा वो लो होगा, यानी कि कम टेम्परेचर होगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा selector switch है इसके पोजीशन को हम चेंज करते हैं। यहाँ पर हमने दो नंबर पोजीशन सेलेक्ट कर दी है। दो नंबर पोजीशन सेलेक्ट करने पे यहाँ पे जो हमारा फेस वाला टर्मिनल है वो कनेक्ट हो जाएगा। ये जो हमारा दो नंबर का कॉइल है इसका टर्मिनल कनेक्ट नहीं होता है। उसके बाद यहाँ पे जो न्यूट्रल वाला है ये कनेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि जो हमारा फेस सप्लाई वो यहाँ से जाएगा और यहाँ से रिटर्न होते हुए आ जाएगा, यानी कि जो हमारा कॉइल नंबर वन है वो केवल ऑपरेट होगा। तो इस कंडीशन में जो हमारा Hot Plate होता है वो मीडियम टेम्परेचर को जनरेट करता है, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारा selector switch है इसके तीन नंबर पोजीशन को हम सेलेक्ट करते हैं तो इस कंडीशन में ये दोनों टर्मिनल आपस में कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ से हमारा फेज सप्लाई कनेक्ट हो जाएगा, यानी कि दोनों कॉइल हमारे पैरेलल में कनेक्ट हो गए और यहाँ से हमारा न्यूट्रल सप्लाई इनको मिल जा रहा है। इसका मतलब ये है कि जो हमारा Hot Plate है वो हाई टेम्परेचर को प्रोड्यूस करेगा। तो दोस्तों आपको केवल यहाँ पे ये समझना होता है कि जो हमारा Hot Plate है उसमें जो दो कॉइल होते हैं, यदि उन दोनों कॉइल को हम सीरीज में कनेक्ट कर देते हैं तो उस कंडीशन में लो टेम्परेचर जनरेट होगा। यदि हम केवल एक कॉइल को पावर सप्लाई दें तो उस कंडीशन में मीडियम टेम्परेचर जनरेट होगा और यदि हम दोनों कॉइल को पैरेलल में कनेक्ट कर दें तो उस कंडीशन में हाई टेम्परेचर जनरेट होता है। दोस्तों यदि आप मिक्सर ग्राइंडर का repairing और wiring करना सीखना चाहते हो तो उसके लिए राइट वाले वीडियो को देख लीजिए। उस वीडियो को देखने के बाद आप खुद मिक्सर ग्राइंडर का repairing कर लोगे। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।